नमस्कार, मैं हूं काजल झा, आप मेरे साथ देख रहे हैं Bollywood Kesari. रणबीर कपूर की मच अवेटेड film एनिमल का टीजर रिलीज हो चुका है और आते ही धमाका मचा दिया है। तभी टीजर अपने रिलीज के दो दिन बाद भी यूट्यूब पर नंबर वन पर ट्रेंड कर रही है। Ranbir के नेवर बिफोर सीन लुक ने लोगों को अपना दीवाना बना दिया है। एक्शन और ड्रामा से भरपूर film का टीजर देख लोग इसकी रिलीज का इंतजार नहीं कर पा रहे हैं। Ranbir film में एक गैंगस्टर रोल प्ले करते नजर आ रहे हैं। उन्होंने इससे पहले कभी इतना डार्क कैरेक्टर प्ले नहीं किया है। जाहिर सी बात है कि film के टीजर ने Ranbir के फैंस की उम्मीदों को आसमान पर पहुंचा दिया है। लोगों ने इससे पहले से ही Ranbir के करियर का बेस्ट परफॉर्मेंस अनाउंस कर दिया है। Ranbir को हर तरफ से मिल रही इतनी सारी अप्रिसिएशन के बाद अब खबरें आ रही हैं कि Ranbir ने एनिमल की प्रोडक्शन वैल्यू बढ़ाने के लिए अपनी फीस कम कर दी है, जो कि एक दिसंबर को रिलीज होने वाली है। जी हां, बता दें कि मार्केट वैल्यू के हिसाब से Ranbir की फीस हर film के लिए 70 करोड़ है, लेकिन अब खबरों की माने तो Ranbir ने इस film के प्रोड्यूसर्स Bhusham Kumar और Sandeep Vanga की मदद करने के लिए अपनी फीस 50% कम कर दी है। बताया जा रहा है कि Ranbir ने इस film के लिए केवल 30 से 35 करोड़ की ही रकम ली है। बाकी की फीस उन्होंने film की प्रोडक्शन वैल्यू को बढ़ाने के लिए नहीं ली है। लेकिन film अगर बॉक्स ऑफिस पर अच्छा करती है तो शायद ranbir kapoor film के प्रॉफिट में से हिस्सा ले सकते हैं। बता दें कि एनिमल में रश्मिका मंदाना, अनिल कपूर और बॉबी देओल भी हैं। Ranbir की तू झूठी मैं मक्कार के बाद एनिमल साल की दूसरी रिलीज है। वहीं कबीर सिंह के बाद संदीप की ये दूसरी बॉलीवुड film है। धन्यवाद, जुड़े रहिए ऐसी बॉलीवुड अपडेट्स के लिए Bollywood Kesari के साथ।